Snow Music Studio.
नमस्कार, मैं शरद राजवंशी हाजिर हूं अभीतक की खास खबरों के साथ। तो आइए नजर डालते हैं अभीतक की खास खबरों पर।
लखनऊ में मिशन रोजगार के अंतर्गत कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, जाति के नाम पर विलाप करने वाले लोग समाज और देश को करते हैं कमजोर। चिकित्सा क्षेत्र में केस स्टडी को दें बढ़ावा। S B D college Dhampur के राष्ट्रीय सेवा योजना इकाई की छात्राएं युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय के अंतर्गत तीस दिवसीय अनुभवनात्मक ले रही हैं प्रशिक्षण। इसके अंतर्गत छात्राओं को मुख्यालय भ्रमण हेतु ले जाया गया बिजनौर। चांदपुर के डॉक्टर शिवेंद्र अग्रवाल को सुभारती यूनिवर्सिटी मेरठ में किया गया सम्मानित। डॉक्टर शिवेंद्र अग्रवाल को researcher of the year award से किया गया सम्मानित। चांदपुर में एक साइकिल सवार शिक्षक को अज्ञात वाहन ने मारी टक्कर, इलाज के दौरान हुई मौत। मृतक के भाई ने थाने में तहरीर देकर कानूनी कार्यवाही की लगाई गुहार। वाराणसी में होटल कर्मचारी का उसके कमरे में पढ़ा मिला नग्न अवस्था में शव। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और विधिक कार्यवाही में जुटी। अमरोहा के हसनपुर में एसडीएम कार्यालय पर भारतीय किसान यूनियन लोकशक्ति के कार्यकर्ताओं ने एसडीएम को सौंपा ज्ञापन। किसानों की विभिन्न समस्याओं के निराकरण की मांग की। संभल में नाले की खुदाई करते समय मैरिज हॉल का छज्जा गिरने से किशोर सहित दो लोग हुए घायल। नाले की खुदाई कर रहे ठेकेदार के विरुद्ध विरोध दर्ज कराते हुए कार्रवाई की मांग की। संभल में ई रिक्शा से उतरी महिला को अज्ञात वाहन ने मारी टक्कर। हादसे में महिला की हुई दर्दनाक मौत। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पुलिस ने परिजनों की तहरीर के आधार पर की रिपोर्ट दर्ज।
संभल में भूमाफिया बसपा के पूर्व चेयरमैन रमेश चंद्र बादशाह को गैंगस्टर के मामले में पुलिस ने किया गिरफ्तार। आरोपी पर चेयरमैन पद पर रहते करोड़ों रुपए की सरकारी जमीन पर कब्जे के है केस दर्ज।
अब खबरें विस्तार से।
बिजनौर के बाईपास मार्ग पर एक दर्दनाक हादसा हो गया, जब एक तेज रफ्तार अज्ञात वाहन ने बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में बाइक सवार एक युवक की मौत हो गई, जबकि उसकी चचेरी बहन गंभीर रूप से घायल हो गई। हादसे के बाद लोगों की भीड़ मौके पर जमा हो गई। दरअसल यह दर्दनाक हादसा बिजनौर शहर कोतवाली क्षेत्र के बाईपास मार्ग पर हुआ, जब आदमपुर का रहने वाला अभिषेक पुत्र जितेंद्र सिंह अपनी चचेरी बहन सलोनी पुत्री रणजीत सिंह के साथ बाइक पर सवार होकर जा रहा था। जैसे ही बाइक आरसी अस्पताल के पास पहुंची, तभी किसी अज्ञात वाहन ने बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में अभिषेक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई, जबकि सलोनी गंभीर रूप से घायल हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल को अस्पताल में भर्ती कराया। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। युवक की मौत से परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। हादसे के बाद सैकड़ों लोगों की भीड़ जमा हो गई। परिजन आरोपी गाड़ी चालक के खिलाफ कार्यवाही की मांग को लेकर जमकर हंगामा करने लगे। हंगामे की सूचना पर हल्दौर, मंडावर व शहर कोतवाली की पुलिस भी पहुंची और लोगों को समझा बुझाकर शांत किया। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट। धामपुर के मोहल्ला खातियान स्थित सुनारों वाले शिव मंदिर मेड सभा में गत वर्षाय की भांति इस वर्ष भी श्री त्र्यंबकेश्वर जी एवं श्री तिरुपति बालाजी की मूर्तियों का स्थापना दिवस श्रद्धा एवं हर्ष उल्लास के साथ मनाया गया। इस मौके पर नरेश वर्मा, उमा वर्मा, दीपमाला वर्मा, नेहा वर्मा एवं ज्योति वर्मा द्वारा दीप प्रज्वलित कर फल पुष्प आदि चढ़ाकर विधिवत पूजा अर्चना की गई तथा मिष्ठान का भोग लगाया गया। इस अवसर पर महिलाओं द्वारा भजन संध्या का भी आयोजन किया गया, जिसमें महिलाओं द्वारा भक्तिपूर्ण भजनों का गायन करके समस्त मंदिर परिसर को भक्तिमय बनाया। उमा वर्मा, सुमन वर्मा, दीपमाला वर्मा, नीलम वर्मा, नमिता वर्मा द्वारा भजनों की प्रस्तुति दी गई तथा अन्य सभी महिलाओं ने सुंदर सुंदर भजन प्रस्तुत किए। इस अवसर पर नरेश वर्मा ने एक भेंट वार्ता में बताया कि महाराष्ट्र प्रदेश के नासिक में श्री त्र्यंबकेश्वर जी का एक महत्वपूर्ण ज्योतिर्लिंग है, जहां गर्भगृह में ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश तीनों देवता गण पिंडी रूप में विराजमान हैं। कहा जाता है कि संसार में नासिक ही एकमात्र स्थान है जहां तीनों देवता एक साथ विराजमान हैं। वहां उनकी पूजा अर्चना तथा रुद्राभिषेक आदि किया जाता है। इन्हीं तीनों की प्रतिमूर्ति मंदिर में स्थापित की गई है। तिरुपति बालाजी का विश्वविख्यात मंदिर आंध्र प्रदेश में तिरुमला की पहाड़ियों में स्थित है। इन्हीं मूर्तियों का प्रतिरूप तिरुपति बालाजी की मूर्ति मंदिर में स्थापित की गई है। यहाँ भक्तगण मंदिर में पूर्ण श्रद्धा भाव के साथ पूजा अर्चना करते हैं। अंत में आरती कर भोग लगाकर प्रसाद वितरित किया गया तथा सभी महिलाओं का आभार व्यक्त किया गया।
इस अवसर पर पूनम वर्मा, रुक्मणी वर्मा, शालिनी वर्मा, नीलम वर्मा, नमिता वर्मा, सुमन वर्मा, उमा वर्मा, दीपमाला वर्मा, गजनी सिंह, सरोज शर्मा, प्रेमवती तथा अन्य महिलाएं उपस्थित रहीं। धामपुर से प्रमोद कुमार सैनी की रिपोर्ट। बिजनौर जिले में नए बन रहे महात्मा विदुर राजकीय मेडिकल कॉलेज में 16 डॉक्टरों को जिलाधिकारी अंकित अग्रवाल ने नियुक्ति पत्र वितरित किए। इस मौके पर कई अफसर मौजूद रहे। दरअसल UTTAR PRADESH में चिकित्सा शिक्षा विभाग में भर्ती किए गए उप प्राचार्य नर्सिंग व अन्य स्टाफ को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसी कड़ी में बिजनौर जिले में नए बन रहे महात्मा विदुर राजकीय मेडिकल कॉलेज में भी 16 उप प्राचार्य को डीएम अंकित अग्रवाल ने नियुक्ति पत्र वितरित किए। इस मौके पर जिलाधिकारी अंकित अग्रवाल ने कहा कि 16 उप प्राचार्य को नियुक्ति पत्र वितरित किए गए हैं। ये सभी डॉक्टर अलग अलग डिपार्टमेंट में आज से ही ड्यूटी ज्वाइन करेंगे। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
आज प्रदेश स्तर पे माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसमें चिकित्सा शिक्षा विभाग की जितनी भी नियुक्तियां हुई हैं, प्राचार्यगणों की, उप प्राचार्यगणों की, स्टाफ नर्सों की, उन सभी को नियुक्ति पत्र का वितरण किया गया है। इसी क्रम में हमारे जनपद बिजनौर में भी जो एक नया मेडिकल कॉलेज जो खुल रहा है, इसमें 16 जो हमारे उप प्राचार्य गण हैं उनको यहाँ पे सभी को नियुक्ति पत्र वितरण किया गया है, जो विभिन्न अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में है मेडिकल कॉलेज के, और वो आज ही से ये लोग सभी लोग यहाँ पे ज्वाइन करेंगे और जनता की जो अपेक्षाएं हैं कि उनको अच्छी से अच्छी चिकित्सा सुविधा मिले, तो ये अब उनको मेडिकल कॉलेज के माध्यम से मुहैया कराई जाएगी।
जिले में इससे इससे बढ़िया स्वास्थ्य सेवा बनाई जाए, उसके लिए क्या आगे आपके प्रयास किए?
जिले में बढ़िया स्वास्थ्य सेवा के लिए यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देशन में यहाँ मेडिकल कॉलेज खोला जा रहा है। इसमें पहले हम लोगों पिछले साल अभी ये चालू नहीं हो पाया था, अब इस साल हमारा पूरा प्रयास है कि यहाँ पे मेडिकल कॉलेज पूर्ण रूप से ये सुचारू ढंग से चालू हो जाए। इसी क्रम में आज यहाँ 16 नियुक्तियाँ की गई हैं। ये चिकित्सक भी तत्काल इसमें ज्वाइन करेंगे और जनता को अपनी सेवाएं प्रदान करेंगे।
अभीतक में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, पर जाइएगा नहीं, देखते रहिए अभीतक।
मंडल मुरादाबाद में पहली बार Abhitak न्यूज चैनल का डिजिटली महाअवतार अब आपके मोबाइल में होगा न्यूज एवं मनोरंजन का अनोखा संसार। गूगल प्ले स्टोर में जाकर Abhitak न्यूज चैनल डाउनलोड करें और अपने मोबाइल में देखें जनरल नॉलेज पर आधारित जीनियस कॉन, स्वास्थ्य से संबंधित कार्यक्रम, हेल्थ केयर, गानों पर आधारित सुनहरे पल, अपने मंडल की न्यूज और ढेर सारे मनोरंजन के कार्यक्रम अपने मोबाइल में अभी डाउनलोड करें Abhitak न्यूज चैनल।
संभल में भूमाफिया बसपा के पूर्व चेयरमैन रमेश चंद्र बादशाह को गैंगस्टर के मामले में गिरफ्तार किया गया है। आरोपी पर चेयरमैन पद पर रहते करोड़ों रुपए की सरकारी जमीन पर कब्जे के केस दर्ज हैं। कोतवाली बहजोई पुलिस ने पूर्व चेयरमैन रमेश चंद्र बादशाह को पुलिस ने जेल भेज दिया है। आरोपी ने अपने सहयोगी नगरपालिका के एक क्लर्क और उसकी पत्नी के सहयोग से धोखाधड़ी कर जमीनें हथिया ली थीं।
मामले में जिलाधिकारी एवं तहसीलदार ने केस दर्ज कराए थे, जिसके बाद आरोपियों के खिलाफ प्रशासन ने गैंगस्टर का केस दर्ज कराया। बसपा के पूर्व चेयरमैन को पुलिस ने गिरफ्तार कर थाना धनारी में बंद कर दिया, जबकि उसके दूसरे सहयोगियों की पुलिस तलाश कर रही है। Bureau report.
कोतवाली बहजोई पुलिस द्वारा घोषित भूमाफिया रमेश चंद्र पुत्र लक्ष्मण प्रसाद निवासी गोलागंज बहजोई को गैंगस्टर एक्ट के मुकदमे में वांछित अपराधी को गिरफ्तार किया गया है जिसके विरुद्ध पूर्व से ही सरकारी जमीन पर कब्जे धोखाधड़ी के अनेक मुकदमे पंजीकृत हैं। अभियुक्त को जेल भेजा जा रहा है। इसके अन्य साथियों को भी गिरफ्तारी के प्रयत्न किए जा रहे हैं। शीघ्र ही अभियुक्त के विरुद्ध विधिक कार्रवाई करते हुए गैंगस्टर एक्ट के तहत अग्रिम विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।
संभल में ई रिक्शा से उतरी महिला को अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी। सड़क हादसे में महिला की दर्दनाक मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक महिला के शव को पीएम के लिए भेज दिया। सड़क हादसा संभल के थाना रजपुरा क्षेत्र के गांव उद्धरणपुर खागी में हुआ है। गांव चूनामल की मड़ैया निवासी उदल सिंह की छियालीस वर्षीय पत्नी अपनी नंद के घर गांव उद्धरणपुर खागी गई थी। महिला के नंदोई की काफी दिनों से तबीयत खराब चल रही थी। महिला अपने नंदोई को देखकर ई रिक्शा से वापस घर आ रही थी। ई रिक्शा से उतरने के बाद महिला को अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी। सड़क हादसे में घायल हुई महिला की मौत हो गई। घटनास्थल पर लोग एकत्र हो गए। पहले तो लोग महिला की पहचान नहीं कर सके। बाद में महिला के कुछ रिश्तेदार भी मौके पर पहुंच गए, जहां महिला की पहचान हो सकी। सड़क हादसे की जानकारी मिलने के बाद थाना पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। सड़क हादसे में मृतक महिला के शव को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया। वहीं सड़क हादसे में महिला की मौत की खबर मिलने के बाद उसके पति सहित अन्य परिजनों में कोहराम मच गया। थाना प्रभारी अतर सिंह ने बताया कि सड़क हादसे में एक महिला की मौत हुई है। महिला के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। परिजनों की तहरीर के आधार पर रिपोर्ट दर्ज की जाएगी। Bureau report.
थाना रजपुरा क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम उधरनपुर खागी के पास एक महिला किशनवती पत्नी उदल उम्र लगभग पचास वर्ष जो कि ई रिक्शा से उतर रही थी उनको एक हल्के वाहन ने टक्कर मार दी। इसमें वे घायल हो गई। उनको तत्काल ही सीएचसी रजपुरा रेफर करा गया जहां पर इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। आ, मौके पर शांति व्यवस्था पूरी तरीके से कायम है तथा अग्रिम विधिक कार्रवाई जारी है।
अभीतक में खबरों का सिलसिला यूं ही रहेगा जारी। देखते रहिए अभीतक। नमस्कार।